Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पंजाब नेशनल बैंक के शेयर के ऊपर, साथ ही साथ बात करेंगे Federal Bank, UCO Bank and J&K Bank share के ऊपर। इन डिटेल में बात करेंगे, सभी पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे, तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आपको भी सभी पॉइंट्स बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाए। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है, एनालिसिस अच्छा लगता है, वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। साथ ही साथ अगर आप लोग चैनल पे नए हैं या फिर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और नोटिफिकेशंस पे क्लिक करके ऑल को भी सिलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि आप लोगों को भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं स्टॉक के ऊपर। सबसे पहले बात करेंगे पंजाब नेशनल बैंक के शेयर के ऊपर। स्टॉक में आज हम लोगों को मामूली सवा एक परसेंट का तेजी देखने को मिला, लेकिन अगर इस पूरे वीक की बात करेंगे तो स्टॉक इस पूरे वीक में तकरीबन सवा चार परसेंट की तेजी के साथ क्लोज हुआ है और लास्ट वन मंथ में स्टॉक ने 34% का एक बहुत ही शानदार रिटर्न बना के दिया है। तो चलिए चार्ट्स के ऊपर बात करते हैं। चार्ट के ऊपर हम लोगों को क्या दिख रहा है, सबसे पहले अगर देखेंगे तो वीकली बेसिस पे स्टॉक में एक इनसाइड कैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो है स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिला था प्रीवियस टू प्रीवियस वीक। उसके बाद प्रीवियस वीक में स्टॉक यहाँ पे हॉल्ट किया। इस वीक में भी स्टॉक पहले इनिशियली नीचे जाने का कोशिश किया, बट उसके बाद जो है एक अच्छा बाइंग प्रेशर दिखा और स्टॉक ने 130 के लेवल के ऊपर क्लोज दिया है। आज के सेशन में स्टॉक ने 132.6 का हाई भी लगाया और स्टॉक एक बहुत ही अच्छे लेवल पे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो इस लेवल को स्टॉक क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है, जिस लेवल के नीचे स्टॉक ने 2018 में फरवरी मंथ में इस लेवल के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट किया था। तो काफ़ी टाइम के बाद ऑलमोस्ट सिक्स ईयर के बाद जो है स्टॉक इस लेवल को वापस से क्रॉस कर रहा है। तो स्टॉक में एक बड़ा मोमेंटम ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। स्टॉक जो है वो आपको 200 के लेवल की साइड मोमेंटम कर सकता है, क्योंकि ये सिक्स ईयर का एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट है। एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न जो है हम लोगों को यहाँ पे ब्रेकआउट होता हुआ दिख रहा है। काफ़ी अच्छे तरीके से स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है। और पीएसयू बैंक में अगर बात करेंगे तो एक अच्छा रैली देखने को मिल रहा है अक्रॉस the sector.
सभी स्टॉक्स में, तो इसी वजह से जो है इस स्टॉक में हम लोगों को वापस से एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। काफ़ी लोग जो है नीचे के लेवल से होल्ड कर रहे हैं, तो कंटिन्यूसली यहाँ पे होल्ड करके रख सकते हैं। इन केस अगर आप फ्रेश पोजीशन लेते हैं तो हंड्रेड रुपीज़ के नीचे का जो है एसएल लगा के आप यहाँ पे अभी फ्रेश पोजीशन ले सकते हैं। धीरे धीरे जैसे जैसे स्टॉक ऊपर की साइड जाएगा, यहाँ पे जो है स्टॉक को आप ट्रेल कर सकते हैं। स्टॉक के एसएल को यहाँ पे हम लोग ट्रेल करते हुए जा सकते हैं जैसे जैसे स्टॉक ऊपर की साइड मोमेंटम करेगा। चलिए अब नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर बात करते हैं और नेक्स्ट स्टॉक है FEDERAL BANK. FEDERAL BANK में एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे नीचे से ट्रेंड लाइन का सपोर्ट देखने को मिल रहा है, ऊपर से जो ट्रेंड लाइन का रेसिस्टेंस था ये रेसिस्टेंस ब्रेकआउट हो चुका है। स्टॉक जो है एक राइजिंग वेज पैटर्न का स्टॉक में ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। एक अच्छे वॉल्यूम के साथ स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है, तो स्टॉक में फर्दर ऊपर की साइड में तेजी देखने को मिल सकता है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे नीचे की साइड में जो हम लोगों का एसएल होने वाला है, हम लोगों का एसएल रहेगा यहाँ पे आपको 139 के नीचे वीकली क्लोजिंग बेसिस पे, तो तकरीबन जो है यहाँ पे 25 पॉइंट का हम लोगों का एसएल होने वाला है। ऊपर की साइड में जो पहला टारगेट हम लोगों का यहाँ पे होगा 190 का, और उसके ऊपर अगर निकलता है तो फिर 225 का भी लेवल इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। स्टॉक बहुत अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे मंथली बेसिस पे देखेंगे तो इससे पहले काफ़ी पहले आपको मंथली बेसिस पे एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला था, जब स्टॉक 125 के लेवल के ऊपर आपको ब्रेकआउट दिया था। स्टॉक ने यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट के बाद जो है स्टॉक में आपको एक रीटेस्ट हुआ, इस पर्टिकुलर लेवल को रीटेस्ट किया। रीटेस्ट के बाद स्टॉक ने वापस से यहाँ पे ब्रेकआउट दिया और अब स्लो एंड स्टडी स्टॉक में मोमेंटम गेन होता हुआ दिख रहा है। तो इस स्टॉक में भी एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। बहुत ही अच्छा चार्ट पैटर्न का ब्रेकआउट दिख रहा है। ऊपर की साइड में स्टॉक 200, 225 के लेवल की साइड मोमेंटम कर सकता है। नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे तो नेक्स्ट स्टॉक है UCO bank. UCO bank के शेयर में हम लोगों को क्या करना चाहिए, सबसे पहले इसके मंथली चार्ट के ऊपर देखते हैं तो मंथली चार्ट में क्लियरली स्टॉक का जो इमीडिएट आपको रेसिस्टेंस था उस रेसिस्टेंस के ऊपर स्टॉक का कंफर्टेबली आपको ट्रेड कर रहा है। 50 53 का एक रेसिस्टेंस लेवल था जिस लेवल को कि स्टॉक क्रॉस करके कंफर्टेबली यहाँ पे आपको ट्रेड कर रहा है। स्टॉक ऊपर की साइड में इस राउंडिंग बॉटम पैटर्न को कंप्लीट करने के लिए जा सकता है, यानी कि स्टॉक जो है ऊपर की साइड में आपको 110 120 के लेवल की तरफ मोमेंटम कर सकता है। लेकिन अभी स्टॉक में शॉर्ट टर्म में एक बड़ा हम लोगों को ऊपर की साइड से सेलिंग प्रेशर देखने को मिला था और नीचे की साइड से एक बाइंग प्रेशर देखने को मिला। तो अपर वीक रिजेक्शन 70 के लेवल से देखने को मिल रहा है और लोअर वीक रिजेक्शन जो है 53, 54 के लेवल से देखने को मिल रहा है। स्टॉक इस रेंज में जो है मोस्ट ऑफ द स्टॉक्स की अगर बात करेंगे, UCO bank, Indian Overseas Bank, Central Bank, इन सभी स्टॉक्स में जो है एक रेंज आपको नेक्स्ट फ्यू वीक्स में देखने को मिल सकता है। स्टॉक इस रेंज में ट्रेड कर सकता है। उसके बाद स्टॉक अगर वापस से यहाँ पे आपको 70 के लेवल को क्रॉस करता है तो एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है, क्योंकि नीचे के लेवल से स्टॉक में बाइंग देखने को मिल रहा है, ऊपर के लेवल से सेलिंग देखने को मिल रहा है। जब तक आइदर साइड में इस लेवल को क्रॉस नहीं करेगा तब तक जो है आपको एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम यूनिडायरेक्शनल या पर, किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आप लोग ऑलरेडी होल्ड करके रखे हैं 50 के, के लेवल पे काफ़ी लोगों ने यहाँ पे बाई किया था, इससे पहले अगर बात करेंगे 40 रुपीज़ के लेवल पे काफ़ी लोगों ने बाई किया था, तो अगर आप यहाँ पे कंटिन्यूसली बाई करके रखे हैं तो यहाँ पे आप होल्ड करके रख सकते हैं। स्टॉक जरूर एक अप ट्रेंड में है, लेकिन थोड़ा सा टाइम लेगा, क्योंकि यहाँ पे भी अगर देखेंगे तो एक मोमेंटम हुआ, उसके बाद स्टॉक यहाँ पे टाइम लिया, वापस से यहाँ पे भी एक मोमेंटम हुआ, उसके बाद स्टॉक एक टाइम लिया। तो चार्ट पैटर्न को अगर देखेंगे तो क्लियरली यहाँ पे एक बड़ा मोमेंटम हो चुका है। एक बड़ा मोमेंटम के बाद जो है जनरली स्टॉक टाइम लेता है, तो यहाँ पे स्टॉक जो है आपको नेक्स्ट फ्यू वीक कंसोलिडेट करता हुआ दिख सकता है। उसके बाद जो है स्टॉक में वापस से हम लोगों को ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है और स्टॉक जो है उसके बाद 100 110 के लेवल की तरफ जा सकता है। चलिए अब लास्ट स्टॉक के ऊपर बात करते हैं। लास्ट स्टॉक है J&K bank. J&K bank में क्या करना चाहिए? सबसे पहले अगर इसके मंथली चार्ट को देखेंगे तो स्टॉक जो है एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस लेवल पे ट्रेड कर रहा है। इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस लेवल क्यों है? क्योंकि स्टॉक 2015 से इस लेवल को क्रॉस नहीं कर पाया है। 2015 में स्टॉक इस लेवल से रेसिस्टेंस फेस किया था, 150 160 का ये लेवल है। और उसके बाद जो है स्टॉक यहाँ पे आपको आफ्टर नाइन इयर्स जो है स्टॉक इस लेवल को हिट करने के लिए जा रहा है। फिफ्टी रुपीज़ के लेवल से कंटिन्यूसली मंथली चार्ट पे आपको मोमेंटम दिख रहा है। यहाँ पे कोई भी एक निगेटिव कैंडल का फॉर्मेशन नहीं है, तो काफ़ी टाइम से स्टॉक कंटिन्यूस मोमेंटम कर रहा है, तो थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना चाहिए। स्टॉक जो है थोड़ा टाइम स्पेंड करेगा, क्योंकि इतने नीचे के लेवल से अगर स्टॉक आके यहाँ पे ब्रेकआउट करता है तो मोमेंटम काफ़ी जल्दी लूज हो जाएगा, क्योंकि ऊपर की साइड में 160 के ऊपर इमीडिएट 175 पे भी रेसिस्टेंस है। तो यहाँ पे स्टॉक एक टाइम स्पेंड करेगा, उसके बाद जो है स्टॉक में हम लोगों को फर्दर तेजी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे अगर आपके पास ऑलरेडी स्टॉक है तो आप ज़रूर होल्ड करके पेशेंस के साथ रख सकते हैं, क्योंकि आप एक अच्छे प्रॉफिट में है, तो यहाँ पे जो है आप होल्ड कर सकते हैं, थोड़ा प्रॉफिट जाएगा भी तो आपको एग्जिट का चांस मिल जाएगा। बट जितने भी लोग यहाँ पे फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं अभी के लिए इस स्टॉक को अवॉइड करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, उसके बाद आपको फ्रेश बाइंग का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। तो I hope आप लोगों को सही पॉइंट जो है बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर।